Hello students, welcome to definitesuccesspathshala. आज की पाठशाला मैं रूपाली वर्मा लेकर आई हूँ क्लास नाइन्थ के लिए। अभी जो हमने लास्ट वीडियो अपना देखा था वो था हमारा NCERT क्वेश्चंस। कौन से NCERT क्वेश्चंस है? क्लास नाइन्थ के Course A. तो ध्यान रखिएगा क्लास नाइन्थ में दो कोर्सेज चलते हैं, Course A और बी। तो अभी हम करा रहे हैं Course A. तो Course A में हमारी बुक चलती है क्षितिज भाग एक और कृतिका भाग एक, ठीक है। तो हमने बुक शुरू करी है क्षितिज भाग एक। इसके अभी तक हम आपको चार चैप्टर करा चुके हैं। पांचवा चैप्टर मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, NCERT क्वेश्चंस भी करा दिए और उसके साथ मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक प्रैक्टिस पेपर दिया था, याद है ना? प्रैक्टिस पेपर दिया था, प्रैक्टिस पेपर DPP नंबर 5 दिया था। वो चैप्टर था आपका प्रेमचंद के फटे जूते। तो क्षितिज बुक जो हमारे दो खंडों में विभक्त है उसका पहला स्टार्ट है गद्य खंड से। तो गद्य खंड का पांचवा चैप्टर था हरिशंकर परसाई द्वारा लिखित एक शब्द व्यक्ति चित्र बोलेंगे या रेखा चित्र बोलिए प्रेमचंद जी का, और चैप्टर का नाम था प्रेमचंद के फटे जूते। हम्म, तो ये मैंने प्रैक्टिस पेपर आपको दिया था थर्टी मार्क्स का और इसमें आपको दो का गद्यांश दिए थे, यानी कि पार्ट में से दो गद्यांश निकाल के दिए थे और उस पर से हमने पांच पांच आपको बहुविकल्पीय प्रश्न दिए थे। वो पांचों आपको करने थे, फाइव फाइव मार्क्स के थे, तो टेन मार्क्स के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे। सब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने आपको ट्वेंटी मार्क्स के दिए थे, यानी कि two marks each question, ten questions दिए थे। अब जो हमारी जो क्षितिज बुक है, आप इसको ऐसा समझना, जो क्षितिज बुक है उसमें से दो तरीके से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। कैसे आते हैं? दो तरीके से प्रश्न आते हैं, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव, दोनों तरह के प्रश्न आते हैं। ऑब्जेक्टिव तो आपको पता है कि वन मार्क्स का वन क्वेश्चन ही रहेगा और वो आपका गद्यांश और काव्यांश आधारित ही प्रश्न आते हैं, ठीक है। दूसरा आते हैं आपके सब्जेक्टिव प्रश्न, ये सिर्फ आपके टू मार्क्स के आएंगे, इनकी वर्ड लिमिट 25 टू 30 वर्ड्स ही रहती है। अब आप बोलोगे क्या मैम लॉन्ग क्वेश्चंस नहीं आते? बिल्कुल लॉन्ग क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन ये आते हैं आपकी कृतिका बुक से, ठीक है। तो जब हम कृतिका बुक्स करेंगे ना तो उसमें मैं आपको सारे लॉन्ग क्वेश्चन ही कराऊंगी जो आपके 50 टू 60 वर्ड्स के बीच में रहेंगे, ठीक है। तो इसीलिए मैंने इसी पैटर्न के हिसाब से दिया है जैसे इस बुक से क्वेश्चंस आते हैं आपके। अब मैंने आपको जो ये डीपीपी दिया है, मैंने आपसे पहले भी ये सारी चीज़ें बोली हैं कि जब भी आपको कोई डीपीपी दिया जा रहा है, यानी कि प्रैक्टिस पेपर दिया जा रहा है, सिर्फ हिंदी का नहीं किसी भी सब्जेक्ट का दिया जा रहा है, उसे आप लिटरली लिख कर ही सॉल्व करो। खास तौर से हिंदी में आप लोगों की ईयर एंड तक जब एग्जाम आते हैं तो आप लोगों की ये कंप्लीट हो जाती है कि मैम हमें आंसर राइटिंग का एक कोई वीडियो दे दीजिए जिसमें हम आंसर राइटिंग करना सीख जाएं, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप लोग की आती है कि मैम हिंदी लिखने में बहुत टाइम लगता है और हमारी स्पीड बहुत कम है और हम क्या कहते हैं तीन घंटे में पूरा पेपर नहीं कर पाते।
नेक्स्ट होता है कि मैम हमारी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स बहुत होती हैं, हमारी हैंडराइटिंग बहुत ख़राब है। तो ये सारी हमने कंप्लेंट पिछले एक साल हमने काफ़ी नोटिस करी। आप सभी के कमेंट्स में ये सारी चीज़ें प्रॉपर वे से मेंशन थी कि मैम हमको प्रैक्टिस करवा दीजिए, आंसर राइटिंग बता दीजिए, मैम कोई एक ट्रिक ऐसी बता दीजिए ताकि मिस्टेक्स नहीं हो, हैंड राइटिंग सुधर जाए, स्पीड बढ़ जाए। तो ये सारी चीज़ें एक बैक नहीं होती, कोई जादू नहीं है कि हम एक ही बार में ये सारी चीज़ें कर लें। इसके लिए हमें करना पड़ता है प्रैक्टिस। क्या करना पड़ता है? प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे ये सारी चीज़ें हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाएंगी। इसीलिए मैं आपको हर चैप्टर के साथ एक प्रैक्टिस पेपर दे रही हूँ और इसे आप लिटरली लिख कर ही सॉल्व करना, क्योंकि एग्ज़ाम कोई भी ओरली नहीं होता, सब रिटर्न होंगे। इसीलिए रिटर्न करने को मैं आपको खास तौर पे प्रेशर दे रही हूँ, ठीक है। आपको रिटर्न ही सॉल्व करना है इसे, ओके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम कर रहे हैं daily practice paper solution number 5। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर नंबर 5 है प्रेमचंद के फटे जूते से। तो सबसे पहले बहुविकल्पीय प्रश्न हम करेंगे, उसके लिए हमने आपको एक गद्यांश दिया है, इसको हमें पढ़ना है। इस पर आधारित 5 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, पांचों हमें करने हैं। 1 मार्क्स ईच है, तो ये हो जाएगा आपका 5 मार्क्स का, ठीक है, समझ गए। चलिए शुरू करते हैं। पहला है मुंशी प्रेमचंद का एक चित्र मेरे सामने। अच्छा, ये जो राइटर है कौन है? हरिशंकर परसाई जी हैं। उन्होंने मुंशी प्रेमचंद जी की एक पिक्चर देखी है और उस पिक्चर को देखने के बाद उन्होंने प्रेमचंद जी के बारे में ये पूरा पाठ लिखा, पूरा लेख लिखा। पत्नी के साथ फोटो खिंचा रहे हैं, सिर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी, कुर्ता और धोती पहने हैं। अब उन्होंने बताया कि उन्होंने क्या पहना है, किसी मोटे कपड़े की उन्होंने टोपी पहनी, सिर पे टोपी पहनी है और मोटे कपड़े, कपड़े की कुर्ता है और धोती पहना है। कनपटी चिप चिपकी है, यानी कि कान के पास चिपकी हुई है। गालों की हड्डियां उभर आई हैं, गाल की जो ये हड्डियां होती हैं ये उभर के आई हुई हैं, पर घनी मूछें चेहरे को भरा भरा बतलाती है। उनकी घनी घनी मूछें हैं। आप लोगों ने ये चैप्टर जब पढ़ रहे हो ना तो चैप्टर अपनी बुक में देखना, उसमें वो फोटो पूरी दी हुई है। पावों में कैनवस के जूते हैं जिनके बंद बेतरतीब बंधे हैं। लापरवाही से उपयोग करने पर बंद के सिरों पर की लोहे की पतली ही निकली हुई है। अब क्या इन्होंने देखा, पावों में कैनवस के जूते यानी कपड़े के जो जूते आते थे ना उसके वो जूते हैं। अब उन जूतों को बेतर क्या है, बंद बेतरतीब बंधे हैं, यानी कि जो अब कैनवस के जूते हैं ना उनमें फीते बांधे जाते हैं, तो वो ठीक तरीके से बंधे नहीं, एक प्रॉपर वे जो बांधने का होता है उस तरीके से नहीं बंधे। लापरवाही से उपयोग करने पर बंद के सिरों की लोहे की पतली निकल गई। तो ये जो अगर कपड़े के जो जूते पहने जाते थे, इनके जो फीते होते थे उनके उनके आगे एक लोहे की पतली लगी रहती थी, तो वो सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो वो लोहे भी निकल गया है और जो है सिर्फ डोरी डोरी उसकी बची हुई है। और छेदों में बंद डालने में परेशानी होती है। अब छेद पतले और आगे का सिरा अगर मोटा हो जाएगा तो डालने में दिक्कत होगी, तो फीता डालने में दिक्कत होती है वो पतली निकल जाने पर। तब बंद कैसे भी कस लिए जाते हैं। अब किसी भी तरीके से बांधना है, छेद में नहीं जा रहा नहीं जा रहा, ऐसी करके बांध लो। दाहिने पार पांव का जूता सही है, यानी कि राइट हैंड साइड का जो उनका पैर का जूता है वो सही है, मगर बाएं जूते में बड़ा छेद हो गया है। बायां जूता क्या है, वो फटा हुआ है, जिसमें से अंगुली बाहर निकल रही है। अब जैसे कैसा होता है जूता होता है, जैसे ये जूता है, अब जूते के साइड में क्या है ना, अब उन्होंने बोला क्या दाहिने साइड से फटा है तो इधर साइड से फटा है, इधर से पैर का जो अंगूठा है वो बाहर दिख रहा है। मेरी दृष्टि इस जूते पर अटक गई। सोचता हूँ फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी। नहीं, इस आदमी की अलग अलग पोशाकें नहीं होंगी, इसमें पोशाकें बदलने का गुण नहीं है, ये जैसा है वैसा ही फोटो में खिंच जाता है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बोला है कि जिस तरीके के हैं वो उसी तरीके के ही दिखते हैं। ये हम सोच रहे हैं कि अगर मैं फ़ोटो हम लोग क्या ना फ़ोटो खिंचाते हैं तो क्या अच्छा बनकर खिंचाते हैं, जितनी अच्छी हम बन सकते हैं, जितने अच्छे कपड़े पहन सकते हैं वो करके फ़ोटो खिंचाते हैं। लेकिन वो बोल रहे हैं कि अगर फ़ोटो खिंचाने का ये उनका तरीका है, इस तरीके से वो फ़ोटो खिंचाते हैं, तो ये सोचो तो क्या कहते हैं नॉर्मल कैसे पहनते होंगे। तब उन्हें ध्यान आया कि नहीं, इनकी अलग अलग पोशाकें नहीं हैं, ये जैसे नॉर्मल लाइफ में रहते हैं उसी लाइफ में इन्होंने वैसी ही फ़ोटो खिंचवाई है। क्योंकि प्रेमचंद जी के बारे में वो जानते थे कि दिखावे पे वो कभी भी यकीन नहीं करते थे, इसीलिए उन्होंने बोला कि इनकी अलग अलग पोशाकें नहीं हैं, ये जैसा है वैसा ही फ़ोटो खिंच जाता है। यानी कि उनमें ये दिखावा नहीं है कि हम अच्छा पहने या अच्छा करें, वो उनकी लाइफ में जैसे हैं वो वैसे ही दिखाई पड़ते हैं। अब इस पर आधारित है हमारे पास पांच बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला प्रश्न है, लेखक के सामने किसका चित्र है? लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई जी। इनके सामने किसका चित्र है? प्रेमचंद्र का, हरिशंकर परसाई का, कैमरामैन का या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो किसका चित्र है? वो चित्र है प्रेमचंद का। प्रेमचंद आप समझ रहे हैं ना, मुंशी प्रेमचंद भाई प्रसिद्ध कहानीकार हैं, आप सभी अच्छी तरीके से जानते होंगे, तो उन्हीं की उन्हीं की फोटो है। फोटो देखकर लेखक क्या सोच रहे हैं? अब जब फोटो हमारे लेखक यानी हरिशंकर परसाई जी ने देखा प्रेमचंद की, तो वो क्या सोच रहे हैं, क्या चीज उनके दिमाग में चल रही है? फोटो खींचने की पोशाक यह है तो घर की पोशाक कैसी होगी? नेक्स्ट, यह सादगी पसंद आदमी है, इस आदमी की अलग अलग पोशाक नहीं होगी, उपरोक्त सभी। तो हमारे लेखक क्या सोच रहे हैं, ये सारी चीजें सोच रहे हैं। उन्होंने सबसे पहली सोच ये क्या आई, फोटो खींचने की पोशाक ये है तो घर की पोशाक कैसी होगी। तो फिर उसके बाद उन्होंने सोचा कि नहीं, इस आदमी की अलग अलग पोशाक नहीं हो सकती, ये आदमी सादगी पसंद है, मतलब जैसा है वैसा ही दिखाता है। तो ये सारी बातें वो सोच रहे हैं, इसलिए हम यहाँ क्या लगाएंगे, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट आ जाते हैं, लेखक की दृष्टि कहाँ पर अटक गई। अब लेखक जो फोटो देख रहे हैं उसमें किस जगह पर उनकी जो दृष्टि है, उनकी जो नज़र है वो आकर, जैसे हम लोग फोटो देखते हैं कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है, कोई चीज़ अरे कुछ अटपटी है, तो जब वो प्रेमचंद जी की फोटो देख रहे थे तो कहाँ पर आकर उनकी नज़र अटक गई थी। प्रेमचंद के कपड़े पर, प्रेमचंद की पत्नी पर, प्रेमचंद के जूते पर या उपरोक्त सभी। तो कहाँ टिकी थी, वो टिकी थी प्रेमचंद के जूते पे। जो बाएं पैर का जूता था जो एक तरफ से फटा था और उससे अंगूठा बाहर आ रहा था। फोटो को देखकर लेखक किस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। अब वो फोटो को जब पहुंच देख लेते हैं तो वो एक किस नतीजे पर आकर पहुंचते हैं। प्रेमचंद की पोशाक घर और बाहर के लिए अलग-अलग नहीं होगी। नेक्स्ट, फोटो के लिए ऐसी पोशाक क्यों है? उपरोक्त दोनों। प्रेमचंद बहुत गरीब होंगे। तो वो किस निष्कर्ष पर पहुंचे, वो पहुंचे आपके उपरोक्त दोनों कि प्रेमचंद की पोशाक घर और बाहर के लिए अलग-अलग नहीं होगी। उन्होंने बोला ना कि ये अलग-अलग पोशाक नहीं रखते, इस नतीजे पर पहुंचे। दूसरा क्या था, फोटो के लिए ऐसी पोशाक क्यों। तो पहला नतीजा कि भाई उन्होंने ऐसी पोशाक में फोटो क्यों खिंचाई, फिर दूसरा उनका नतीजा क्या था कि इनके लिए अलग-अलग पोशाक नहीं है। तो सही क्या होगा, उपरोक्त दोनों। किसके जूते में छेद है, किसके जूते में छेद है भाई, उस छेद पे ही ये पूरा व्यक्ति चित्र आधारित है। तो किसके जूते में था, प्रेमचंद जी के जूते में था। तो क्या था, प्रेमचंद के जूते में, लेखक के जूते में, फोटोग्राफर के जूते में या उपरोक्त किसी के जूते में नहीं। तो सही ऑप्शन क्या है, किसके जूते में था, प्रेमचंद के जूते में। चलिए अब हम आ गए अपने अगले गद्यांश पे। देखिए जब कभी भी आपके पास पठित आए तो पठित गद्यांश में तो रहता है कि काफ़ी चीज़ें हद तक हमने पढ़ी हुई हैं, सिंपल है ना कि हम पूरा चैप्टर पढ़ चुके होते हैं तो हमको ये लगता है कि पढ़ा है। इसी जल्दबाजी में हम कई चीज़ें गलत कर देते हैं। इसलिए जब आपके पास एमसीक्यूज यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आए तो ऑप्शन आपको सारे पढ़ने, क्योंकि वो कभी-कभी ऑप्शन इतना नियर बाय टच दे देते हैं कि एकदम सिमिलर दे देते हैं कि हम समझ नहीं पाते हैं कि हम क्या करें। इसीलिए हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, आपको आंसर लाख पता हो किसी भी एमसीक्यू का, हम कह रहे हैं हंड्रेड नहीं हंड्रेड वन परसेंट या टू हंड्रेड परसेंट भी आपको आंसर पता हो, ऑप्शन सारे पढ़ना हमेशा। ये आदत आप अभी से डाल लो क्योंकि इससे आप मिस्टेक करने से बच जाएंगे। हम्म? चलिए देखते हैं। मैं चेहरे की तरफ देखता हूँ, क्या तुम्हें मालूम है मेरे साहित्यिक पुरखे कि तुम्हारा जूता फट गया है और अंगुली बाहर दिख रही है? अब यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं कि अब वो जब फोटो देख रहे हैं, फोटो देखने उनका कहाँ पर नज़र अटकी थी, वो जहाँ से फटा है। अब वो वहाँ से नज़र हटाते हैं और इनकी नज़र कहाँ जाती है, उनके चेहरे पे जाती है। और चेहरे को देखते हुए बोलते हैं, आपको पता है मेरे साहित्यिक पुरखे, साहित्यिक पुरखे किसे बोला? प्रेमचंद को, क्योंकि वो साहित्य के बहुत मंझे हुए लेखक हैं, इसलिए उन्हें साहित्यिक पुरखा बोला गया है। ये उनका विशेषण है, हम्म, प्रेमचंद जी का। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि क्या तुमको पता है कि तुम्हारा जूता फट गया और उंगली बाहर आ रही है? क्या तुम्हें इसका जरा भी एहसास नहीं है? जरा लज्जा, संकोच या झेप नहीं है? क्या तुम इतना भी नहीं जानते कि धोती को थोड़ा नीचे खींच लेने से अंगुली ढक सकती है? मतलब उन्होंने सोचा, ये कह रहे हैं कि वो अब फोटो तो नहीं सुनती है, तो अब वो ये सोच रहे हैं क्या आपको नहीं पता है कि आपका जूता फट गया है, उससे उंगली बाहर आ रही है? आपको फोटो खिंचाते समय इतना तो सोच लेते कि चलो ठीक है, हम जूता दूसरा नहीं ले सकते, हमारे पास इतने पैसे नहीं है, हम किसी से मांग नहीं सकते, तो कम से कम धोती ही थोड़ी सी नीचे कर ली होती। उन्होंने धोती पहनी है ना, आप देखोगे फोटो में उन्होंने धोती पहनी, अगर वो धोती थोड़ी सी नीचे कर ली जाती तो क्या होता, वो फटा हुआ जूता छिप जाता और तुम्हारी फोटो अच्छी आ जाती, है ना। तो क्या, मगर फिर भी तुम्हारे चेहरे पर बड़ी बेपरवाही, बड़ा विश्वास है। मतलब तुम्हारा जूता फटा है उसके बावजूद तुम्हारे चेहरे पर एक शिकन नहीं है, तुम्हें ऐसा कहीं से एक लज्जा या झिझक महसूस नहीं हो रही, तुम बड़ा कॉन्फिडेंट होकर वो पूरी अपनी फोटो खिंचा रहे हो। तुमको ये एहसास नहीं हो रहा कि अरे जूता फटा है तो, जैसे अपन का भी होता है कि अगर जरा सी भी चीज़ कोई फटी होती है तो अपनी नज़र वहाँ बार बार जाती है और वो झिझक हमारे चेहरे पर दिखाई देती है। लेकिन प्रेमचंद जी के चेहरे पे वो झिझक बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है, वो बल्कि पूरे विश्वास के साथ उस फोटो को खिंचा रहे हैं। फोटोग्राफर ने जब रेडी प्लीज कहा होगा तब परंपरा के अनुसार तुमने मुस्कान लाने की कोशिश की होगी। यानी कि जब फोटोग्राफर होता है ना, बोलता है कि रेडी, तो क्या होता है, हमारे चेहरे पे स्वतः ही मुस्कान आ जाती है। तो तुमने को भी जब बोला होगा तो तुम्हारे चेहरे पर मुस्कान आई होगी ना, लेकिन आप उनके चेहरे पे देखेंगे मुस्कान नहीं, बहुत एक हल्की सी जो है वो एक क्या कहते हैं सेटिस्फेक्शन की जो लहर होती है वो उनको दिखाई दे रही है। दर्द के गहरे के गहरे कुएं के तल में कहीं पड़ी मुस्कान को धीरे धीरे खींचकर ऊपर निकाल रहे होंगे के बीच में ही क्लिक करके फोटोग्राफर ने थैंक यू कह दिया होगा। अब इस बात से उन्होंने बहुत बड़ी बात समझाने की कोशिश करी है। प्रेमचंद का जीवन आर्थिक रूप से काफ़ी कष्टप्रद रहा।
उनको फाइनेंशियली काफ़ी इश्यूज रहे, उनका जीवन मतलब आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब रही। यही चीज़ समझाने की कोशिश करी कि तुम्हारे जो इतना दुख और दर्द भरा जो जीवन था उसकी गहराई में, क्योंकि इतने दर्द के बीच में कोई मुस्कुराना नहीं चाहता, और जब उसे रेडी कहा होगा तो तुमने उस गहराई से अपनी मुस्कान को अपने चेहरे पर लाने की जितनी कोशिश कर रहे होगे उतनी देर में उसने फोटो क्लिक कर दी होगी। अर्थात इस लाइन का सीधे सीधे आश्रय ये हो रहा है कि आपकी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा परेशानियां रही थी। ठीक है, विचित्र है यह अधूरी मुस्कान, यह मुस्कान नहीं उसमें उपहास है, व्यंग है। तो उन्होंने जब ये मुस्कान देखी तो वो बोल रहे हैं कि ये मुस्कान नहीं, क्योंकि उन्होंने आधी मुस्कान आई और आधी नहीं आई, क्योंकि वो मुस्कान लाने की कोशिश कर ही रहे थे तब तक क्लिक हो गया और फोटो खिंच गई, तो इसीलिए उसको आधी मुस्कान बोला है और आधी मुस्कान नहीं। लेकिन ये मुस्कान क्या है, उपहास है, व्यंग है उन लोगों पर जो अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ दिखावे में बिता देते हैं, जो अपने जीवन में आने वाली ठोकरों से, मुश्किलों से बच के निकलना चाहते हैं और जो है बनावटी जिंदगी जीते हैं। ऐसे लोगों पर प्रेमचंद की वो फटी हुई जूते की उंगली इशारा करती है और उनकी दबी हुई मुस्कान उन पर उपहास करती है। तो अब इस पर पहला प्रश्न है, क्या है, गद्यांश में मैं से क्या तात्पर्य है। अब यहाँ पर मैं शब्द किसके लिए लिया गया है, लेखक, कैमरामैन, प्रेमचंद या प्रेमचंद की पत्नी। तो जाहिर सी बात है यहाँ मैं शब्द शैली में लिखा गया है, ये हरिशंकर परसाई जी के लिए, यानी कि लेखक ने अपने लिए बोला है। अगला है, लेखक प्रेमचंद से क्या कहना चाहते हैं। अब लेखक हमारे प्रेमचंद जी से क्या कहना चाह रहे हैं, गद्यांश के हिसाब से आपको बताना है। तुम जैसे महान साहित्यकार की पोशाक प्रतिष्ठा के अनुसार नहीं है, ये चीज। जूता फटा है, उसमें से उससे पैर की उंगली बाहर दिख रही है, पर तुम्हें कोई संकोच नहीं है। नेक्स्ट, तुम्हारे चेहरे पर वही विश्वास का तेज झलक रहा है, या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर लेखक ने प्रेमचंद जी से कहा है तुम जैसे महान साहित्यकार की पोशाक प्रतिष्ठा के अनुसार नहीं है, यानी कि तुम्हारे अंदर जो है एक महान कलाकार है, तो भाई अब कलाकार की भी अपना एक मान सम्मान होता है, लेकिन जिस तरीके से तुमने फोटो खिंचाई है वो तुम्हारी उस प्रतिष्ठा को उजागर नहीं करती है। और यही हम पूरे पाठ में हमारे लेखक की परेशानी का कारण रही है कि इतना प्रतिष्ठित पुरुष व्यक्ति और अपने जीवन में इतने आर्थिक संकटों से गुजर रहा है, ये चीज़ उन्होंने बताने की कोशिश करी है।
फोटो की मुस्कान पर लेखक की क्या प्रतिक्रिया है? अब फोटो में जो मुस्कान है, जो अधूरी मुस्कान जिसे कहा जा सकता है, इस पे लेखक क्या प्रतिक्रिया कर रहे हैं? आहत है यानी कि तकलीफ है, उस मुस्कान का लक्ष्यार्थ समझाने का दावा करते हैं, यानी कि इस मुस्कान का क्या लक्ष्य है, किस लिए ये अधूरी है, ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तुम्हारी अधूरी मुस्कान मुस्कान नहीं उपहास है वर्तमान समाज पर, या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर उन्होंने लेखक की प्रतिक्रिया है कि तुम्हारी ये मुस्कान मुस्कान नहीं उपहास है वर्तमान समाज पे, वो समाज जो दिखावे की जिंदगी जी रहा है, उसके पास जो नहीं है उसे दिखा। अब उन्होंने इसी पार्ट में आगे भी बताया ना कि लोग फोटो खिंचाने के लिए जूते मांगते हैं, कपड़े मांगते हैं, बीबियां मांगते हैं, यहाँ तक कि फोटो पर, फोटो खिंचाते समय ढेर सारा परफ्यूम लगाते हैं कि फोटो में खुशबू आ जाए। तो ये उन लोगों पर व्यंग है कि ज़रा देर में अपनी प्रति एक अपनी छवि को बदल कर प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया, तुम जो थे तो तुमने वही, और तुमने वैसा ही प्रस्तुत इसलिए किया ताकि तुम उन लोगों का उपहास कर सको जो अपना पूरा जीवन सिर्फ दिखावटी जीवन दिखा बताने में व्यतीत कर देते हैं कि नहीं मैं ऐसा हूँ, जबकि वो एक्चुअल में ऐसे नहीं होते, ना उनके पास इतना पैसा होता है, ना उनके पास इतनी हैसियत होती है, लेकिन तब भी वो मांग के कपड़े और मांग के सारी चीज़ें पहनकर पूरा जीवन मतलब दिखाते हैं कि नहीं हमने फ़ोटो खिंचा ली, हम इतने अच्छे हैं, जबकि उनके एक्चुअल लाइफ ऐसी नहीं होती है। गद्यांश में साहित्यिक पुरख किसे कहा गया है? ये तो मैंने आपको समझाया था, प्रेमचंद जी को बोला गया है, प्रेमचंद को, हरिशंकर परसाई को, कैमरामैन को, प्रेमचंद और उनकी पत्नी को। तो यहाँ पर साहित्यिक पुरखे बोला गया है प्रेमचंद को। लेखक ने किसे विचित्र कहा है? कौन है जो विचित्र है, ये चीज बतानी है। प्रेमचंद को, प्रेमचंद की अधूरी मुस्कान को, प्रेमचंद के जूते को, या उपयुक्त सभी को। तो यहाँ पर इन्होंने किसको विचित्र बोला है? प्रेमचंद जी की अधूरी मुस्कान को, क्योंकि उन्होंने बोला, यहाँ पर दो चीजें उन्होंने एक ही बात से स्पष्ट करने की कोशिश करी गद्यांश में। अधूरी मुस्कान के माध्यम से उन्होंने एक चीज लाइन बताई कि तुम्हारे जीवन के दुख दर्द के गर्द में कहीं पड़ी हुई उस मुस्कान को बाहर लाते हुए तुम्हें जब तक वक्त लगा होगा तब तक कैमरामैन ने क्लिक कर दिया होगा। इस बात से उन्होंने ये समझाने की कोशिश करी कि किस तरीके से उनके जीवन में दुख दर्द था। फिर दूसरी लाइन में उन्होंने ये बताने की कोशिश करी कि उस दबी हुई मुस्कान के जरिए तुम लोगों का उपहास कर रहे हो, व्यंग कर रहे हो, जो अपना पूरा जीवन दिखावटीपन में बिता देते हैं। तो यहाँ पर प्रेमचंद की इस मुस्कान को विचित्र इसलिए कहा क्योंकि ये दो तरफा वार कर रही थी, दो तरीके से वार कर रही थी, एक उपहास कर रही थी और दूसरी तरफ अपने दर्द को भी बयां कर रही थी, इसलिए विचित्र कहा है।
चलिए, यहाँ पर हमारे ऑब्जेक्टिव जितने क्वेश्चंस थे खत्म हो गए, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न थे, पाँच पाँच नंबर के दो हमारे गद्यांश थे, हमने कंप्लीट किए। अब हम आ जाते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न पे। इस पूरे पार्ट में हमारे सामने जो प्रश्न आए हैं उनमें से ही मैंने ये प्रश्न आपको निकाल के दिए थे। तो टू मार्क्स ईच है, टेन क्वेश्चन है, तो ट्वेंटी मार्क्स के हो जाएंगे आपके। तो टोटल हमारा जो प्रैक्टिस पेपर है वो थर्टी मार्क्स का बन गया, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आता है, लेखक को प्रेमचंद के जूते देखकर रोना क्यों आता है। अब लेखक जब प्रेमचंद के जूते देख रहे हैं तो उन्हें अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसका कारण क्या है? इसका देखिए सबसे बड़ा कारण ये है कि इतने प्रतिष्ठित कलाकार और उनकी ये दुर्दशा, सबसे बड़ी बात तो ये है, है ना। मतलब पूरे पार्ट में उन्होंने यही चीज़ कि इतना महान व्यक्ति और उसको आर्थिक दिक्कतें बहुत ज़्यादा थी, हम्म क्योंकि इतने महान लेखक होने के बावजूद वे बदहाली की स्थिति में दिखते हैं, और एक्चुअली दिखते क्या है, वो हैं बदहाली की ज़िंदगी में। उनके पास विशेष अवसरों पर पहनने के लिए भी अच्छे कपड़े और जूते नहीं हैं। हम लोग कहते हैं ना कि भाई डेली यूज़ के कपड़े अपने अलग रखते हैं, कहीं पार्टी वगैरह में जाना है तो उसके कपड़े अलग रहते हैं हम लोग के। तो वही चीज़ उन्होंने बोला कि डेली यूज़ के कपड़े और बाहर जो विशेष अवसरों पर पहने जाने वाले जो कपड़े हैं वो इनके अलग-अलग नहीं हैं। लेखक उनकी इस दुखद स्थिति को अपनी आत्मा से महसूस करता है और उसे उसकी विभिन्न स्थिति पर रोना आता है, यानी कि उनकी इस गरीबी पे उनको लेखक को बड़ा अफसोस होता है कि उनका जीवन बहुत ही ज़्यादा विपन्नता के साथ चल रहा है, उतना मतलब इतना आ, क्या कहते हैं, खुशहाली नहीं है उनके जीवन में। गंदे से गंदे आदमी की फोटो भी खुशबू देती है, पंक्ति के माध्यम से हरिशंकर परसाई क्या कहना चाहते हैं? मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया ना कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत सारा परफ्यूम लगा के फोटो खिंचाने की कोशिश करते हैं कि पता फोटो में जब खींच के हमारे पास आएगी तो उसमें सुगंध आएगी, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो ये व्यंग किया है उन लोगों पे जो इतना बन सवर के फोटो खिंचाने की कोशिश करते हैं। तो वही चीज़ इन्होंने कहा, गंदे से गंदे व्यक्ति की फोटो में से भी सुगंध आती है। तो यहाँ पर क्या कहने दिया, क्या प्रश्नोक्त वाक्य के माध्यम से, प्रश्नोक्त यानी कि प्रश्न में जो उक्त वाक्य है के माध्यम से लेखक हरिशंकर परसाई ने समाज में व्याप्त दिखावे की प्रवृत्ति पर व्यंग किया है। मैंने कहा ना, दिखाने के लिए वो फोटो में ये सारे काम करते हैं, तो उस प्रवृत्ति पे व्यंग किया है। लोग दिखावे के लिए फोटो खिंचवाते हैं, समय खिंचवाते समय दूसरों की कई वस्तुएं उधार लेते हैं ना, कि भाई जूता ले लिया, कोट ले लिया, यहाँ तक कि पत्नी भी ले लेते हैं, दूसरी की पत्नी के साथ फोटो खिंचा लेते हैं।
यहाँ तक कि बीबी भी, वस्तु तो वस्तु है, बीबी भी वो दूसरों की अच्छी, जिनकी सुंदर बीबियां होती हैं उनके साथ फोटो खिंचवा लेते हैं। परसाई जी प्रश्नोक्त व्यक्ति के माध्यम से कहना चाहते हैं कि दिखावा बेकार है, वास्तविकता को स्वीकार करना, स्वीकार कर गंभीरता से विश्वास से सही मार्ग पर चलें, सफलता अवश्य मिलेगी। यानी कि हम एक्चुअल में जो हैं हमको वही चीज़ प्रदर्शित करनी चाहिए। सिंपल सी चीज़, हम जो हैं हमें वही चीज़ दिखानी चाहिए। हमें ये कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए हम ये सोचें कि नहीं भाई हम जो हैं बहुत अच्छे हैं, बहुत मतलब हम तो है, हम तो ये ले आएंगे, हम वो ले आएंगे। दिखावा जो है वो हमको आगे जाकर बहुत सारी परेशानियों में डाल सकता है। सबसे बड़ी चीज़ होती है कि हमें कर्जे में डाल देता है दिखावा। जो अगर हम दिखावे के लिए अगर सारी चीज़ें करते हैं तो वो क्या होता है, वो हमें कर्जे के अंदर डुबो देता है। तीसरा प्रश्न है, प्रेमचंद के फटे जूते में भी अपनी फोटो खिंचवा ली, पर लेखक ऐसा कभी नहीं करते, क्यों? पाठ के आधार पर बताइए। तो यहाँ पर लेखक ने बोला कि भाई प्रेमचंद ने जो तो फटे जूते पर खिंचा ली, तो मैं नहीं खिंचाता। तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि ये सारी दुनिया ही दिखावे दिखावे पर चल रही है, तो मैं भी कुछ उसी पद्धति पे हूँ। तो आपको वही बताना है कि वर्तमान स्थिति को उन्होंने दर्शाने की कोशिश करी है। हरिशंकर परसाई ने प्रस्तुत पाठ प्रेमचंद के फटे जूते में हमेशा स्वयं को वर्तमान संदर्भ में तथा लेखक को तत्कालीन समय के प्रतिनिधि के रूप में पेश किया है। यानी कि प्रेमचंद जिस समय के थे उनको उस समय में और उनको हरिशंकर परसाई ने अपने आप को वर्तमान स्थिति में बताया, यानी कि वो क्या हो गए, उनके पुरखे हो गए। हुँ? लेखक ने प्रश्नोक्त पंक्ति से यह दिखाना चाहा है कि वर्तमान और प्रेमचंद के समय में वैचारिक स्तर पर कितनी असमानता है। वैचारिक स्तर यानी कि विचार जो किया जा रहा है, अब इसको समझो। पुराने लोगों का क्या विचार था, भाई हम जितने हैं हम उतने में सेटिस्फाई हैं, हमको कुछ नहीं चाहिए, हमें कुछ नहीं करना। लेकिन आजकल की जो जनरेशन है वो क्या है, मेरे पास जो नहीं है उससे ज़्यादा दिखाने की कोशिश करी जाती है, ठीक है। तो वो इसलिए उन्होंने पुराने और वर्तमान समय की इस असमानता को प्रक्त व्यक्त किया है। तत्कालीन लोग अपनी वस्तु स्थिति को छिपाना नहीं चाहते थे, यानी कि उनका जो एक्चुअल में जो स्थिति है वो उसको छिपाना नहीं चाहते थे, वो जैसे हैं वैसे ही दिखाना चाहते थे। वे यथार्थ को स्वीकार करने वाले यथार्थवादी थे, यानी कि जो वास्तविकता है उसको स्वीकार करने वाले वास्तविक लोग थे, इसीलिए वह जैसे थे वैसे ही दिखते थे। अतः प्रेमचंद ने अपने फटे जूतों के साथ फोटो खिंचवा ली। अब वो पुराने के समय के थे तो उनको लगता था कि नहीं हम ठीक हैं, हम जैसे हैं हम वैसे सही हैं, तो वो उसी में वो फोटो खिंचवा लेते थे।
परंतु वर्तमान में अपने दोषों को छिपाने के पीछे लोग क्या नहीं करते, ये तो बात सही है। लेखक को प्रेमचंद की स्थिति में हीनता और दीनता का भाव दिखता है, जिसे आज का आधुनिकतावादी लेखक छिपाना चाहता है, अतः वह इस दशा में फोटो खिंचाने को तैयार नहीं है। यानी कि वो अब जो हरिशंकर परसाई हैं वो उनके समय के प्रेजेंट प्रेजेंट को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो उस समय का लोग क्या है कि वो दिखावे की प्रवृत्ति, यानी कि हम ज़्यादा अच्छे ये सारे दिखाने के प्रयास में ही लगे रहते हैं। और पुराने समय जो वाले लोग क्यों लगते हैं, जो उनका जो वास्तविक स्थिति है वो उसी को दिखाते थे, उसमें कोई भी काट छाट करना या बढ़ोतरी करना उनको पसंद नहीं था, इसीलिए वो इस स्थिति में फोटो खिंचवाने को तैयार नहीं होते हरिशंकर परसाई जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिशंकर परसाई ने अपने और प्रेमचंद के जूते में क्या अंतर बताया है? प्रेमचंद जी का जूता सामने अंगूठे से फटा है, जबकि परसाई जी का जूता भी फटा है लेकिन तले से फटा है। प्रेमचंद जी जब चलते हैं तो उन्हें पैर में तकलीफ नहीं होती, उनका पैर जो है वो सुरक्षित है, लेकिन परसाई जी जब चलते हैं तो उनके पैर में दिक्कत होती है। ये चीज़ उन्होंने बताने की कोशिश करी है। और इसके साथ ही उन्होंने इनडायरेक्टली वैसे ये बताने की कोशिश करी है कि मैं अपने जीवन में आने वाले टीले अर्थात मुसीबतों से बचने के लिए उस मुसीबत को पार करके आगे निकलता हूँ, लेकिन तुम उन मुसीबतों को धक्का देकर तोड़ कर निकलते हो, यानी कि उन सभी से लड़ते हो, जूझते हो, तब आगे चलते हो, इसलिए तुम्हारा जूता सामने से फटा है और मैं उन मुसीबतों से बचने के लिए लंबा चक्कर लगाता हूँ, इसलिए मेरा जूता तले से फटा है। ये चीज़ उन्होंने बताने का प्रयास किया है। प्रेमचंद के बाएं पैर के जूते के ऊपर छेद है जिससे उनके पैर की उंगली बाहर निकल आई है। वहीं लेखक का जूता ऊपर से तो बिल्कुल ठीक है, पर अंगूठे के नीचे का तला घिस गया है। अंगूठा जो होता है ना पैर का, उसके नीचे का तला घिस गया, जिससे उनका अंगूठा घिस कर लहूलुहान हो जाता है। पूरा तला गिर जाएगा, पूरा पंजा छिल जाएगा, मगर अंगुली बाहर नहीं दिखाई देगी, परंतु तुम्हारी उंगली दिखती है पर पांव सुरक्षित है। यानी कि कहने का तात्पर्य सीधे यहाँ है कि तुम जब दिखावटी जीवन नहीं जी रहे हो, तुम्हारा जो वास्तविक जीवन है तुम वो जी रहे हो, तो उससे तुम्हें तकलीफ नहीं है। लेकिन हमें क्या तकलीफ होती है जब हम बनावटी जीवन जीते हैं, तो जिनका जीवन अच्छा है उसके साथ अपने आप को कंपेयर करते हैं, जिससे हमें तकलीफ होती है। ये चीज़ उन्होंने इनडायरेक्टली तौर पर बताने की कोशिश करी है। प्रश्न संख्या पाँच है, तुम भी जूते और टोपी के अनुपातिक मूल्य के मारे हुए हो।
पंक्ति के माध्यम से लेखक का क्या व्यक्त कर रहा है? तुम भी जूते के, जूते और टोपी के अनुपातिक मूल्य से मारे हुए। अनुपातिक मूल्य का मतलब बताइए यहाँ पर क्या है? टोपी सस्ती होती है, जूता महंगा आता है। अब हम आगे आज के वर्तमान समय में अगर चलें तो देखिए टोपी कितनी आएगी, तीन तीन चार सौ रुपये में आ जानी चाहिए। हम कह रहे हैं आ, आ, बहुत अच्छी भी लोग हैं तो मुझे नहीं लगता चार सौ रुपये से ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन अगर आप जो है जूता लोगे, अच्छा जूता लेने चलोगे, चार पाँच छः दस हज़ार तक के या उससे भी ज़्यादा के जूते आते हैं, तो जूते का जो मूल्य है वो ज़्यादा होता है और टोपी का मूल्य कम होता है। समझ में आया? ये चीज़ अनुपातिक मूल्य को उन्होंने समझाया। अब इसके ज़रिए वो इनडायरेक्टली कई चीज़ें समझा रहे हैं। सम्मान, टोपी के ज़रिए वो क्या सम्मान, कि आजकल के लोगों में सम्मान जो है वो बहुत ही कम चीज़ें, जबकि जूता क्या है वो प्रोटेक्शन देता है। हुँ? प्रश्नोक्त पंक्ति के माध्यम से लेखक ने तत्कालीन समाज, राजनीतिक स्थिति व वास्तविक चित्र व्यक्त करना चाहा है कि वास्तविक स्थिति का चित्र क्या है, आज के वास्तविक समाज का चित्र क्या है, इसे प्रस्तुत करने की कोशिश करी है। प्रेमचंद उच्च कोटि के सम्मानित साहित्यकार थे, ये हम सभी जानते हैं, बहुत अच्छे साहित्यकार, जिसे लोगों को अपने सिर पर धारण करना चाहिए था। यानी कि ऐसा व्यक्ति जो इतना अच्छा साहित्यकार है, लोगों को तो उसे पूरा मान सम्मान देना चाहिए था, लेकिन पर उसे उतना सम्मान मिला नहीं। अर्थात समाज और सरकार द्वारा सम्मान किया जाना था। पर हमारे समाज में टोपी अर्थात प्रतिभा की पूछ कहाँ है? पूछ तो जूते अर्थात चापलूसों की जो सम्मान के पात्र नहीं है। समाज में टोपी के बजाय जूते की कीमत ज़्यादा लगाई जाती है। कम से कम प्रेमचंद के मामले में तो यह अक्षर सत्य है। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि आजकल के समय में लोग किस किन की पूछी जाती है, जो चापलूस हैं, जो बड़े बड़े लोगों के तलवे चाटते हैं, हाँ जी हाँ जी हाँ जी हुजूर करते हैं, उनकी ज़्यादा है। जो लोग प्रतिभा संपन्न हैं, अच्छा कार्य करते हैं, उनको कोई नहीं सूझता, क्योंकि वो अपना एक सम्मान भरा जीवन जी रहे हैं, अर्थात वो एक टोपी है। लेकिन ये चापलूस क्या है, ये जूते हैं। आजकल जूतों की कीमत ज़्यादा है, है ना? क्यों? इसके अब देखो, इस आ, आ, जो कीमत का जो अनुपात है, इसके ज़रिए उन्होंने समाज का एक बहुत बड़ा सत्य जो है उजागर करके सामने रख दिया कि जो प्रतिभा संपन्न लोग होते हैं उन्हें समाज में ज़्यादा पूछ, मान सम्मान ये सारी चीज़ें नहीं मिलती, जबकि जो चापलूस होते हैं उन्हें बड़ी जल्दी जो है बड़े बड़े पद, धन दौलत सब कुछ प्राप्त हो जाता है। प्रश्न संख्या छह है, लेखक और मुंशी प्रेमचंद का दृष्टिकोण समस्याओं से निपटने में भिन्न है, कैसे स्पष्ट कीजिए। लेखक लेखक समस्याओं से बचकर निकलना चाहते हैं, पर मुंशी प्रेमचंद उन समस्याओं से लड़कर आगे निकलते हैं। ये चीज़ उन्होंने समझाने का प्रयत्न कैसे किया? जूते के फटे होने का, यानी कि प्रेमचंद का जूता जो अंगुली से सामने से फटा है, यानी कि वो अपने जीवन में आने वाली मुसीबतों अर्थात टीलों को ठोकर मारते हैं, इसलिए जूता उनका सामने से फटा। और जो व्यक्ति अगर मुसी ज़्यादा जलेगा तो उसका जूता नीचे तले से फटेगा। तो ये परसाई जी के साथ हुआ। परसाई जी अपने जीवन में आने वाली जितनी भी मुसीबतें हैं उससे बच के लंबा चक्कर काट के निकलते हैं, इसलिए उनके जूते तले से फटे हुए हैं। हुँ? लेखक जो आधुनिकता का प्रतिनिधि है, समस्याओं से निपटने के मामले में बिल्कुल भिन्न दृष्टिकोण रखता है, क्योंकि प्रेमचंद समस्या रूपी टीली को हटाने के लिए बार बार उस पर ठोकर मारते हैं, अर्थात उस समस्या से लड़ते हैं। भले ही इस क्रम में उनका जूता फट जाए, परंतु लेखक उस समस्या रूपी टीले को यूं ही छोड़कर उससे बचकर किनारे से निकल जाने में विश्वास रखता है। यानी कि प्रेमचंद क्या करते हैं, उन मुसीबतों से लड़ते हैं, मगर हमारे जो लेखक हैं परसाई जी उन मुसीबतों से बच के निकल जाने में यकीन करते हैं। प्रश्न संख्या सात है, लेखक ने मुंशी प्रेमचंद और उनके बहुचर्चित पात्र होरी को किस कमजोरी से ग्रस्त बताया है, पाठ के आधार पर बताइए। तो ये नेम धर्म, यानी कि हम अपने जीवन के लिए जिन नियमों को बनाते हैं उन नियमों को पालन करने की जो एक कमजोरी होती है उससे ग्रसित बताया है। लेखक ने प्रस्तुत पाठ प्रेमचंद के फटे जूते में प्रेमचंद और उनके बहुचर्चित पात्र होरी को नेम धर्म की कमजोरी से ग्रस्त बताया है। दोनों में किसी भी धर्म विरुद्ध कार्य नहीं किया, यानी कि जो हमारा धर्म है, अर्थात कहते हैं ना, एक मनुष्य के का योनि प्राप्त करने के बाद हमारा मनुष्य जीवन जो है वो परोपकार के लिए होता है, उस पूरे धर्म का उन्होंने पूरे अच्छे से पालन किया है, अर्थात धर्मों के निर्धारित नियमों का उल्लंघन नहीं किया है। वे विकट विकटतम परिस्थितियों में भी अपने मूल्यों पर सदा चलते रहे, चाहे होरी हो चाहे प्रेमचंद हो। जीवन में जितनी भी विकट परिस्थितियां आई उन्होंने हमेशा क्या कोशिश करी, उन परिस्थितियों को वो कभी भी अपने नियमों को नहीं तोड़ते थे। उन्होंने अपने जीवन को पालन करने के लिए जो नियम बनाए थे उन्हीं नियमों पर चलते रहे। यानी कि मुश्किल स्थितियां आई हैं तो चलो थोड़ी देर के लिए फ्लेक्सिबल हो जाए, इन नियमों को नहीं माने, ऐसा नहीं था। वो अपने जीवन में उन नियमों का हमेशा पालन करते रहे। प्रश्न संख्या आठ है, मुंशी प्रेमचंद के व्यक्तित्व को उभारने के लिए लेखक ने किन विशेषणों का प्रयोग किया है, पाठ के आधार पर बताइए। बहुत सारे विशेषण किए, जैसे एक साहित्यिक पुरख जैसे नाम का एक जो उन्होंने विशेषण लिया था, युग प्रवर्तक है, बहुत सारे लिए थे। संपूर्ण पाठ में लेखक ने मुंशी प्रेमचंद के व्यक्तित्व का महिमा मंडन किया है। उनका महिमा मंडन का मतलब क्या है, उनका जो पर्सनैलिटी है उसे हमारे सामने रखा है कि वो कैसा व्यक्तित्व है, उसे उभारने की कोशिश करी है। इसके लिए लेखक ने प्रेमचंद के लिए अनेक विशेषणों का प्रयोग किया है। अब वो विशेषण क्या है, जैसे महान कथाकार, युग प्रवर्तक, उपन्यास सम्राट, जनता के लेखक तथा साहित्यिक पुरखे। तो ये सभी विशेषण किसके लिए इस्तेमाल किए गए हैं, प्रेमचंद जी के लिए इस्तेमाल किए गए हैं।
प्रश्न संख्या 9 है, मुंशी प्रेमचंद के फटे जूते पाठ में वर्णित कुंभन दास का परिचय दीजिए। अब इस पाठ में एक नाम दिया गया है कुंभन दास, ठीक है, अब इनके बारे में लिखना है, ठीक है, चलिए हम बता देते हैं क्या है। लेखक ने मुंशी प्रेमचंद के फटे जूते पाठ में जूता घिसने के उदाहरण में कुंभन दास का वर्णन किया है। कुंभन दास भक्तिकालीन के कृष्ण भक्तिशाला के एक प्रमुख कवि थे। वे वल्लभाचार्य के शिष्य तथा अष्टछाप के कवियों में से एक हैं। तो भक्तिकालीन कवि हैं, आप समझ लीजिए, मतलब सूरदास जी के काल के समय के, कबीरदास जी के समय के काल के रहे हैं। तो इतने कवि पुराने हैं और कुंभन दास जी ही इनका नाम रहा, ठीक है, अष्टछाप के कवि हैं। प्रश्न संख्या 10 और हमारे इस प्रैक्टिस पेपर का आखिरी प्रश्न है, क्या दिया है? मुंशी प्रेमचंद के फटे जूते पाठ में लेखक ने प्रेमचंद के जूते फटने का क्या कारण बताया है? अब उन्होंने जो कारण बताया है, उन्होंने बताया कि तुम अपनी मुसीबतों से लड़कर आगे निकलते हो, यानी कि पहला चीज उन्होंने बताया कि तुम्हारे सामने अगर कोई टीला आ जाए तो तुम उसे ठोकर मारते हो, इसलिए वो जूता तुम्हारा फट जाता है, ये चीज बताई। तो इसके पीछे ये बात कहने का आश्रय क्या है? टीले को बताया है जीवन में आने वाली मुसीबतें। तुम्हारे जीवन में जो मुसीबतें आती हैं तुम उनसे लड़कर आगे निकलते हो, उनसे बचकर तुम्हें नहीं, इसीलिए तुम्हारा जूता सामने से फटा है, ये चीज उन्होंने कारण बताया है। तो देखिए क्या है, लेखक श्री हरिशंकर परसाई ने प्रेमचंद के जूते फटने का कारण बताते हुए लिखा है कि प्रेमचंद बनिए के तकागे के दर से दूर का चक्कर लगाकर घर जाते थे। दूसरा, परत दर परत सदियों में जमे टीलों को गिराने के प्रयास में बार बार उस पर ठोकर मारते थे, जिससे उनके जूते फट गए। ठीक है, समझ में आया? तो दो रीजन उन्होंने बताए कि भाई घर को जाने के लिए जो लंबा रास्ता था उसे चुनते थे, और जो उस रास्ते में आने वाली मुसीबतें हैं उनमें टीले जो पत्थर आते थे तुम उनको जूते से मारते थे, पैर से मारते थे, इसलिए तुम्हारा जूता कट गया। यानी कि जीवन में तुम्हारे पास बहुत संघर्षशील स्थितियां आई, मुसीबतें आई, तुमने उनसे भाग कर नहीं, उनसे लड़ कर आगे निकलने का प्रयास किया है। तो इस तरीके से हमारा नाइन्थ क्लास का डीपीपी नंबर फाइव यहाँ पर मैंने सॉल्व कराया। आई थिंक आपने बहुत अच्छे से समझा होगा चैप्टर। मैंने पूरी कोशिश करी कि मैं हर एक चीज़ आपको डिटेल में पूरा क्लियर करके बताने का प्रयास करूँ, तो आपने अच्छे से समझ लिया, सब कुछ हो गया। और मैंने आपको प्रैक्टिस पेपर दिया, आपने वो भी सॉल्व किया। हाँ, आपके लिखने में और यहाँ पर जो क्वेश्चंस आए हैं इनमें थोड़ा सा फ़र्क होगा, उस फ़र्क को समझिए और धीरे-धीरे अपने आंसर लिखने की जो एक क्या कहते हैं किस तरीके से आंसर राइटिंग करा जाता है उसे समझिए। तो जैसे मैं सॉल्व कराती हूँ तो सॉल्व कराने के बाद आप सारे आंसर्स पढ़ते हो, तो ये देखो कि आंसर में हम किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, कैसे वाक्य बना रहे हैं, ये सारी चीज़। क्योंकि आप जब लिखते हो तो आम बोलचाल की भाषा में लिखते हो, हमें थोड़े इजी वर्ड लेने हैं लेकिन थोड़े से बीच में मुश्किल शब्दों को भी डालना है जिससे आंसर थोड़ा अच्छा सा इम्प्रेसिव लगे, ठीक है ना।
तो इसी तरीके से हम हर चैप्टर के आपके प्रैक्टिस पेपर लेकर आ रहे हैं। अब हमारे पास हमारा गद्य खंड का आखिरी अध्याय है, क्या है? बचपन के दिन, मेरे बचपन के दिन। तो ये हमारे महादेवी वर्मा जी के बारे में है, जिन्हें हम देखेंगे और पढ़ेंगे अगले वीडियो में। कहाँ पर? सिर्फ definitesuccesspathshala के इसी प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि यहाँ पर आपको बेस्ट कंटेंट दिया जा रहा है, बेस्ट explanation दिया जा रहा है। आपको ऑनलाइन क्लासेस के साथ लाइव क्लासेस प्रोवाइड कराई जा रही हैं, जिसमें आपको डेली प्रैक्टिस पेपर दिया जा रहा है विद सोल्यूशन वीडियोस। तो आपको इसीलिए इसके साथ जुड़े रहना है, क्योंकि आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिल रहे हैं और स्टडी मटेरियल भी मिल रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो उनको भी फ़ायदा बहुत अच्छे से होगा। तो मिलते रहेंगे, अगली बार भी लेकर आऊँगी नया अध्याय। Thank you for watching, bye bye.